Dear student, we have to discuss about developing an outdoor provision under sustainable development. देखिए, हम जब हम ट्रेडिशनल टीचिंग की बात करते हैं तो उसकी तो सेंस वही है, नॉलेज और रोट लर्निंग। लेकिन अब जब हम एडवांस की बात करते हैं या सस्टेनेबल की बात करते हैं तो वहाँ पे नॉलेज और स्किल्स हैं और साथ उसके बिहेवियर भी है। इसके लिए हमें क्या चाहिए? हमें फिज़िकल डेवलपमेंट चाहिए, हमें इमोशनल डेवलपमेंट चाहिए, हमें बच्चों की क्रिएटिविटी को एनहांस करना है और बच्चों की इमेजिनेशन को एनहांस करना है। अब देखें, जब हम ये पार्ट प्ले कर रहे हैं, सिर्फ टीचिंग लर्निंग तो रह नहीं गया, कॉग्निशन का रोल तो अकेला है नहीं, इसका मतलब है कि अब हमारे पास बिहेवियर और स्किल्स भी हैं। तो उसके लिए अब हमारे पास ज़रूरी है कि जो हमारे पास प्रैक्टिक प्रैक्टिशनर हैं वो हमारे पास बच्चों के साथ अलाइन हो, मिनिमम टाइम गुजारें उनके साथ, टाइम गुजारने के साथ allowing them to agent of their own discovery of the world. देखिए, अब हमें चाहिए कि बच्चों को एक्सप्लोर करने की तरफ लेके जाएं, बच्चों को डिस्कवरी की तरफ लेके जाएं। डिस्कवरी की तरफ वो कब जाएगा? जब हम उसकी क्रिटिकल थिंकिंग और क्रिएटिविटी को एनहांस करेंगे। अगर हम उसको एनहांस करेंगे तो वो फिर डिस्कवरी की तरफ जाएगा और फिर वो सिर्फ स्कूल के एनवायरनमेंट से लर्न नहीं करेगा, बल्कि वो आउटडोर एनवायरनमेंट से वहाँ से भी वो लर्न करेगा और वो खुद इनिशिएटिव लेगा। जब बच्चा खुद इनिशिएटिव लेगा, इसका मतलब ये है कि वो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का खुद हिस्सा बन रहा है। तो उसकी जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है, जब उसके अंदर उसका अपना इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो जाएगा, अब उसकी अपनी चॉइस इन्वॉल्व हो जाएगी, तो इफेक्टिवनेस ऑटोमेटिकली हो जाएगी। और हमने इसको अलाइन कर देना है Sustainable Development के साथ, with the freedom of the student. देखें, आपने क्या करना है, आप बच्चे को एक डायरेक्शन देनी है।
उस डायरेक्शन में उसको फ्रीडम देनी है, उसको सेल्फ डिसीजन की तरफ लेके जाना है, उसको अपनी चॉइस की तरफ लेके जाना है, उसको गाइड कर देना है। जब आपने गाइड कर देना है तो उसने क्रिएटिव भी बन जाना है, इमेजिनेटिव भी बन जाना है और उसने एक्सप्लोरर भी बन जाना है। उसने वर्ल्ड को खुद एक्सप्लोर करना शुरू कर देना है और जब वो वर्ल्ड को खुद एक्सप्लोर करना शुरू करेगा तो इसका मतलब है वहाँ से उसका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस इटसेल्फ शुरू हो गया। यहाँ पे हमारे पास एक प्रोविजन आ जाएगी कि आपने बच्चे को फ्रीडम दी, उसको सीखने का मौका दिया, उसको इमेजिनेशन करने का मौका दिया, उसको क्रिटिकल थिंकिंग का मौका दिया, उसको क्रिएटेड क्रिएटिव बनने का मौका दिया। उससे क्या हुआ, उसने अब बच्चा जो है वो अपनी पूरी दुनिया को एक्सप्लोर कर रहा है। अब जब वो एक्सप्लोर कर रहा है तो ऑटोमेटिकली वो सीख रहा है, उसका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो है वो होना शुरू हो गया है। और ये प्लान्ड भी हो सकता है और अनप्लान्ड भी हो सकता है। अनप्लान्ड इस हवाले से हो सकता है कि आपने एक आइडिया दे दिया और बच्चे ने उसके मुताबिक एक्सप्लोर करना शुरू कर दिया। प्लान ये है कि आपने उसको डायरेक्शन कर दिया और उसके मुताबिक उसने उसको एक्सप्लोर किया।